हम एक बार जीते हैं, एक बार मरते हैं। शादी भी एक बार ही होती है और प्यार भी एक बार होता है। शाहरुख खान की फिल्म कुछ कुछ होता है फिल्म का ये डायलॉग था। तो क्या ये डायलॉग सही है या फिर प्यार एक से ज्यादा बार होता है? तो जवाब है हाँ, एक से ज्यादा बार हो सकता है। कुछ लोग एक ही साथ एक से ज्यादा रिलेशन में होते हैं। इतना ही नहीं, कई लोग तो एक ही पर्सन से एक से ज्यादा बार मोहब्बत कर बैठते हैं। तो एक बार या ज्यादा बार प्यार होने के पीछे की science क्या है, आइए जानते हैं। science कहती है बार बार प्यार होने के पीछे दो सिचुएशन होती है। पहला, ब्रेकअप के बाद सिंगल हो और दूसरा, मौजूदा रिश्ते से खुश नहीं हो या मन भर गया हो। ऐसे में हम किसी और व्यक्ति के क्लोज होने लगते हैं, तब हमारे शरीर में अलग अलग हार्मोन रिलीज होने लगते हैं। सेक्स हार्मोन का रिलीज होना, फील गुड हार्मोन का एक्टिव होना, डोपामाइन दिमाग में प्लेजर एक्टिव करता है और love हार्मोन दिलों को जोड़ता है। अब एक से ज्यादा बार प्यार अक्सर लोगों के लिए मुसीबत खड़ी कर सकता है और करंट रिलेशनशिप काफी इफेक्ट होती है, जिसमें झगड़ा बढ़ना, भरोसा न करना, मारपीट करना, डिप्रेशन में जाना, ये अक्सर ब्रेकअप या तलाक का कारण भी बन जाता है। जब हम स्ट्रेस या तनाव में होते हैं तो बॉडी में एपिनेफ्रिन, कॉर्टिसोल रिलीज होता है, जिससे इंसान गलत फैसले भी ले लेते हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि आप एक से ज्यादा लोगों के प्यार में हैं तो इन बातों पर जरूर ध्यान दें। करंट रिलेशनशिप का एनालिसिस करें, कहाँ कमी है ये जानने की पहल करें, अपने पार्टनर से बात करें, कमी को दूर करने की कोशिश करें और एक दूसरे पर भरोसा करें। जाते जाते science से हटकर खास बात, एक से ज्यादा बार प्यार होता है तो दूसरों की कमी खोजने की जगह खुद अपने को देखें और अपने आप को पहचानने कि आप क्या चाहते हैं, वरना कुछ दाग अच्छे हैं ये सोचकर मस्ती से जिंदगी निकाल लें।